नमस्कार and welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan. देखिए, काफी बार ना दिल को खुशी तब मिलती है जब हमारा देश एक ऐसी डील साइन कर ले जिससे कंट्री को बहुत ज्यादा फायदा होगा लॉन्ग टर्म में, और हाल ही में ऐसा ही हुआ है। यहां पर आप देख पाओगे इंडिया ने 100 बिलियन डॉलर का फ्री ट्रेड पैक्ट साइन कर लिया है चार देशों के साथ। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा ठीक है, 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड होगा ना, नहीं, इंडिया ने गारंटी कर ली है 100 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट। और अगेन ये पहली बार है जब इंडिया ने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है पश्चिमी देशों के साथ। ऑस्ट्रेलिया को आप टेक्निकली एक वेस्टर्न कंट्री कह नहीं सकते क्योंकि ज्योग्राफिकली ऑस्ट्रेलिया वेस्ट में आता नहीं है, मगर ये पहली बार है जब यूरोपियन कंट्रीज के साथ हमने एक ऐसा एग्रीमेंट साइन किया है। हमारे मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि ये एक वाटरशेड मूवमेंट है, और मैं यहाँ पे चाहता हूं कि हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल साहब, इनकी एक मिनट की एक क्लिप है, ये सबटाइटल्स के साथ आप देखें, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं और इस एग्रीमेंट का फायदा भारत को कैसे होगा।
It's for the first time in the history of the world that we are inking an free trade agreement with a binding commitment to invest $100 billion in India from the EFTA countries on the back of the solid foundation that has been laid in India with strong macroeconomic fundamentals.
Now video देख के आपको आइडिया हो गया होगा कि कुछ अच्छा हुआ है, मगर अच्छा क्या हुआ है। देखिए, अच्छी बात यहां पर यह है कि भारत ने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया चार देशों के एक ग्रुप के साथ, मगर भारत ने एक शर्त रखी। शर्त यह थी कि अच्छा आपको हमारी मार्केट का एक्सेस चाहिए ना, माल बेचना इधर, एक शर्त है। शर्त यह है कि आपको 100 बिलियन डॉलर, 100 बिलियन डॉलर वापस भारत में निवेश करने होंगे आने वाले 15 साल में। तो पर ईयर अगर हम मान के चले तो साढ़े छह बिलियन डॉलर्स इंडिया में आते रहेंगे एज इन्वेस्टमेंट्स। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये जो देश है यूरोप के कंट्रीज, ये हमारे यहाँ सामान बेचेंगे, हमारे बिजनेसमैन को भी बिना रुकावट के पूरा एक्सेस मिलेगा इन चार देशों की इकोनॉमीज का। नाउ ये चार देश कौन-कौन से हैं ये मैं आपको बताता हूं। पहला देश यहाँ पे है आइसलैंड, दूसरा देश है लिख्टेंस्टाइन। लिख्टेंस्टाइन एक बहुत ही छोटा सा देश है जो SWITZERLAND के बिल्कुल साथ में आपको मिलेगा, यहाँ पे आप देख पाओगे। फिर है नॉर्वे और उसके बाद है खुद SWITZERLAND। ये चार देश हैं, इनका खुद का एक ग्रुप है जिसका नाम है EFTA, इसकी फुल फॉर्म है यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन। आज से कई साल पहले यहाँ पर और मेंबर भी हुआ करते थे, स्वीडन समेत कई और कंट्रीज थे, मगर अब बस यहाँ पे चार मेंबर बचे हैं। मगर तब भी ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप है यूरोप का। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे आप पूछोगे, अच्छा ठीक है, इंडिया की यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के साथ भी बातचीत चल रही है एक Free Trade Agreement को लेकर, तो इंडिया ने वहां पर उस एग्रीमेंट को आगे क्यों नहीं बढ़ाया? ये जो स्पेसिफिक चार कंट्रीज है जिनका ग्रुप है EFTA, इनके साथ हमने ये जो trade and economic partnership agreement है TEPA, जो बेसिकली एक Free Trade Agreement ही है, ये साइन क्यों कर लिया? देखो, ये जो चार देश है ये कहने को यूरोप के शेंगन जोन का पार्ट है, मगर ये यूरो को अपनी करेंसी नहीं मानते और यूरोपियन कस्टम एसोसिएशन के भी ये मेंबर नहीं है। तो इनका आप कह लीजिए यूरोपियन यूनियन से ना ट्रेड के मामले में थोड़ा अलग हिसाब किताब चलता है। आइसलैंड में आप करेंसी देखोगे क्रोने है, लिख्टेंस्टाइन में आप देखोगे फ्रैंक है, SWITZERLAND में करेंसी फ्रैंक है, नॉर्वे में भी इनकी करेंसी है क्रोने। तो यूरो को इन्होंने कभी भी इस्तेमाल किया नहीं है और इसलिए इंडिया ने डायरेक्टली इन चार कंट्रीज से एक अलग से ट्रेड पैक्ट साइन कर लिया है। और अब मैं आपको बताता हूं कि जो ये EFTA countries हैं, ये जब भारत के पास आई और इन्होंने ये कहा कि आपकी मार्केट तो देखिए बहुत स्ट्रांग हो गई है, आपके यहाँ परचेजिंग पावर बढ़ रही है लोगों की, हमें भी माल बेचना है अपना, हमें भी सामान बेचना है आपका, हमें भी अपना सामान आपकी मार्केट में बेचना है। अब आप कहोगे कौन सा सामान ये बेचना चाहते हैं इंडिया में? देखो, ये जो चारों देश हैं इनमें से जो सबसे बड़ी इकोनॉमी वाले जो कंट्रीज हैं ये हैं नॉर्वे और SWITZERLAND। आइसलैंड कुछ ज़्यादा एक्सपोर्ट करता नहीं है, ना लिख्टेंस्टाइन करता है, लिख्टेंस्टाइन बहुत ही छोटा देश है। मगर नॉर्वे देखिए सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करता है, उसके अलावा हार्डवेयर एक्सपोर्ट करता है, और SWITZERLAND तो बहुत कुछ एक्सपोर्ट करता है। SWITZERLAND की घड़ियां मशहूर हैं, इनकी चॉकलेट्स मशहूर है, स्विस चीज़ बहुत ज़्यादा मशहूर है। आपने नेस्ले कंपनी का नाम सुना होगा, बहुत ही बड़ी एफएमसीजी कंपनी है, सब कुछ बनाते हैं वो लोग, दही से लेकर दूध, चॉकलेट वगैरह सब कुछ बनाते हैं। तो नेस्ले को भी इससे काफ़ी फायदा मिलेगा। नेस्ले भी बहुत सारा जो सामान है जो SWITZERLAND में करते हैं ये मैन्युफैक्चर, अब बहुत ही ज़्यादा कम टैरिफ में, ऑलमोस्ट आप कह लीजिए ना के बराबर टैरिफ में ये इंडिया में जाकर अपना सामान बेच पाएंगे। तो इन चारों कंट्रीज़ को काफ़ी फ़ायदा होगा, इंडिया को भी फ़ायदा होगा कि इंडिया की जो दवाइयाँ हैं, फार्मास्यूटिकल्स हमारी जो हैं, जो टेक्सटाइल है, कपड़े हैं, ये डायरेक्टली हम इन कंट्रीज़ में बेच पाएंगे 98% कम टैरिफ के साथ। तो बहुत ज़्यादा अच्छा सौदा है EFTA countries और इंडिया के लिए। और साथ ही साथ इसमें आप एक चीज़ और ऐड कर दो कि इंडिया ने शर्त ये भी लगा दी है कि ठीक है आप हमारे यहाँ सामान बेच लो, मगर ये भी हमको प्रॉमिस करो कि 100 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट भी करोगे हमारे देश में। इससे ज़्यादा आप क्या चाहोगे? एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, चाइना पाकिस्तान ने सीपैक का एग्रीमेंट साइन किया। चाइना ने कहा कि 15-20 साल में कितनी इन्वेस्टमेंट करेंगे? 60 बिलियन डॉलर की, ठीक है। और उसमें भी आप सबको पता है कि कितने उधार हैं, किस तरीके से चाइना धीरे धीरे सेपरेट कॉलोनीज बना रहा है विद इन पाकिस्तान, टेररिज्म की कितनी प्रॉब्लम सामने आई है। आप इमेजिन करके देखो, एक तरफ वो डील और एक तरफ ये deal, clean investment 100 billion dollars की विकसित देश भारत में निवेश करेंगे। This is very good for India. और इससे देखो एक टेम्पलेट बन जाती है कि जब यूरोपियन यूनियन से हम बात करेंगे, जब यूरोप के और बड़े देशों से हम बात करेंगे, जब बात चल रही होगी फ्रांस के साथ, जर्मनी के साथ, पोलैंड के साथ, इंडिया यहाँ पे ओपनली कह सकता है कि हमको दीजिए 200-300 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट। आप अगर हमारे यहाँ अपना सामान बेचना चाहते हैं तो इतने की इन्वेस्टमेंट प्रॉमिस करो। इससे होगा क्या, हमारे देश में भी रोजगार आएगा, लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा। और इसलिए हमारे देश के कॉमर्स मिनिस्टर कैपिटल लेटर में, बोल्ड में ये लिखते हैं, this is a watershed moment. Watershed moment ऐसा एक पल होता है जो इतिहास को बदल के रख देता है। तो फ्यूचर में यूएसए, यूरोपियन यूनियन, इवन मैं कहूँगा एशिया के जो बाकी कंट्रीज हैं, even Russia, why not Russia, Russia के साथ भी अभी तक एफटीए फाइनलाइज हुआ नहीं है। इनके साथ भी जब हम एफटीए करेंगे, शर्त ऐसी ही हम रख सकते हैं, इन्वेस्ट इन इंडिया, और आप बिल्कुल हमारे मार्केट में सामान बेच सकते हैं, you are welcome. Great deal, बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट किया गया है। और फाइनली यहाँ पे वैसे मैं आपसे एक क्वेश्चन ही पूछूंगा, जिन कंट्रीज का यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, आइसलैंड, लिख्टेंस्टाइन, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड, इन कंट्रीज के जो कैपिटल हैं वो क्या है, ये लिखिए कमेंट सेक्शन में। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। मैं चाहूंगा आप सब लोग आंसर करें कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का। और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.